ओम शांति प्रश्ण है विश्व परिवर्थक बनने के पहले कौन सा परिवर्थन करने की शक्ति चाहिए हम विश्व को परिवर्थन करने वाले कब बनेंगे हमने विश्व का परिवर्थन करना है और विश्व का परिवर्थक बनने के पहले हमें अपने में कौन सा परिवर्थन करने की शक्ति चाहिए बाबा कैसे समझाते हैं विश्व परिवर्थक बनने के पहले अपने संसकारों को परिवर्थन करने की शक्ति चाहिए दिरिष्टी और वृति का परिवर्तन चाहिए पहले अपने संसकार बदलें संसकार बदलेंगे तो हमारी दिरिष्टी बदलेगी हमारी वृति बदलेगी आप दिरिष्टा इस दिरिष्टी द्वारा देखने वाले हो क्योंकि जो बाबा ने शिरीमत हमें दे दी है अब हमने उसी नजर से सब को देखना है दिवे नेत्र से देखना है देखा ना की देखो ना की चमड़ी की आखों से इन चर्म चक्षों से नहीं देखना किसे देखना है जो ग्यान का तीसरा नेत्र दिया है दिवे नेत्र से देखेंगे तो स्वत्य दिवे रूप ही दिखाए देंगे देगा चमडे की आँख चमडे को देखेंगे चमडे के लिए सोचती है ये काम परिष्टों वा ब्राह्मनों का नई के वो चमडे के आखों से देखें चर्म चक्षों से ये नाशवान दुनिया दिखाए देती है पन्तु दिवे नेत्र से केवल आत्मय दिखाए देती है और आत्मय भी वो सर्व स्रेष्ट सर्वोच सित्ती वाली आत्मय दिखाए देती है बाबा कहते मैं तुम्हें वर्तमान रूप में नहीं देखता हूँ के तुम कैसे हो मैं तुम्हें देखता हूँ वो संपूर्ण स्वरूप जो तुम सत्युके देवी देवता थे तो द्रिश्टी और विर्ती जैसे बाबा की कितनी उची है के वो हमें वर्तमान पतित रूप में नहीं देखते हैं तो बाबा हमें सिखाते के आपने भी संपूर्ण स्वरूप को देखना है वर्त मान सोरुप को नहीं देखना है और विस्तार से जानने के लिए प्रजा पिता ब्रमा कुमारी इश्वरिय विश्व विद्या लेके किसी भी सेवा केंदर पर संपर्क करे और यदि कोई प्रशन हो स्पस्ट ना हो रहा हो तो 9213106986 पर वाट्सेप करे ओ श्शन्टी